Hello friends, नमस्ते, मैं मगराज विल, स्वाखित करता हूँ आपका Mechanical मगराज में दोस्तों आज हम Self Hammering Center Punch बना कर देखेंगे स्वाचोट Center Punch, अपनी ही चोट से Punch लग जाना, Marking हो जाना, ये Center लग जाना तो दोस्तों, जो लोग इसके बारे में पहले से जानते हैं, ये वीडियू उनके लिए नहीं है, क्योंकि वो बारत में कमेंट करेंगे, ये तो में जानता था, इसमें नया क्या है, ये तो सबको पता है, बगरा बगरा और हाँ जो लोग इसके बारे में नहीं जानते हैं ये वीडियो उनके लिए है तो आएए देखते हैं दोस्तों ये स्क्रेप से हमने ये कुछ मेटल निकाला है जिसमें ये है इसमें ये जो पीछ है ये तीनसूद की चूडी है और ये 10 starts है, तीन सूद की चूडी ये तीन सूद की नॉब है हमारे पास तीन सूद का चाकी है कि जिसको हम इस्तरह से कस लेंगे ये स्तरह से एक पीस है इसको हम 10 mm का सुराग करके इसमें बिठा लेंगे और इसके पीछे ये spring लगा लेंगे ऐसे और पीछे ये knob कस लेंगे ये knob जो इपीछे कस लेंगे और ये दो pin है इन pin को हम यहाँ पर इस तरह से weld कर देंगे इस तरह से यह pin weld हो जाएगी और एक हमें तूटा हुआ टप चाहिए हमारे पास डाइसूत का तूटा हुआ टप है यह तो इस टप को हम क्या करेंगे इसमें सुरा करके डाइसूत का 8mm का सुरा करके इसमें हम बिठा लेंगे तो सबसे पहले हम इसको लेट मसिन पर कलेम कर लेंगे, थूचक में कलेम कर लिया, जैसा बीचक है आप उसमें सिद्धा थूचक थूचक करके और इसमें जो बिट अप है उस साइज का आप इसमें डिल कर दीजिए, जैसा बिट अप है आपके पास तीरी सूथ का है, करके बिठा दीजिए इस तरह से मेरे पास यह डाइशूत का टूटा वर्ट पर तो मैं डाइशूत का इसमें शुराग कर लेता हूं यहाँ पर यह कुलेंट इसको ठंडा रिखने के लिए पुलेंट जिरूर डालना है कटिंग ओल है पानी में मिलाया हुआ थोड़ा से इस्वराग कर दिया अब यहां पर हम थोड़ा ऐसे इसको टेपर कर लेते हैं इस तरह से हम टेपर कर लेंगे और थोड़ा और कर लेते हैं टेपर अब हम इसको बाहर निकालेंगे और इस पर फाइल लगा लेंगे चमका लेंगे इसको पॉलिस कर लेंगे अब हम इसको रूटा पकड़ेंगे और पीछे भी इसके फाइल लगा कर थोड़ा चमकिला बना लेते हैं इसको यह इस तरह से अब जो यह हमारे पास यह इस तरह से यह टप इसमें हम बिठा देंगे चोट मार के इसको बिठा देंगे अंदर और जो हमारे पास दूसरा पीश था इसको हम 10 mm का सुराग करेंगे इसमें तो सबसे पहले हम इसको पकड़के और इसमें पीछे फेस कर लेते हैं इसको अलका सा टच कट फेस कर लेते हैं इसका फेस सीड़ा कर लेते हैं और इसको फाइल लगा लेते हैं इस तरह से और अब हम इसको घुमा कर पकड़ेंगे इसको घुमा लिया और इस तरह से पकड़ लिया और अब इसमें हम आगे फेस करके यह टसकट फेस करके फिर इसमें आगे एक पॉइंट लगा लेंगे सेंटर में बिल्कुल सेंटर में एक पॉइंट लगा लेंगे जिस से पॉइंट से हमारा और देलम ट्रू में होगा आयूट नहीं होगा इन साइड डाइमेटर है वह है 14 में तो हम इसकी साइड 14 mm बना लेंगे यह इस तरह से 14 mm साइज बना लेंगे यह भी थोड़ा भारी है अब चैक करते हैं यह अब ठीक है तो इसको हम कट लगा के लगा लेते हैं ऐसे और अब इस पर थोड़ा सा फाइल भी लगा लेते हैं कि इस तरह से ये स्प्रिंग उपर आ जाएगा इस पिन वो गैक साइड से आएगी पर इस तरह से हम डालकर देख लेते हैं कोई बार ने पर पिन यह खोल लेते हैं इसको यह देखिए यह हमारा इस तरह से यह बन गया आए यहां यह ऐसे फिट होगा और इसके पीछे वो नौब लग जाएगे और आगे यह जो है डाइसूद का टप हम इसको बिठा लेगे आगे तो यह बाटी पीछ पड़े है हमारे अब हम इसमें यह जो हमारे जो दो पिन है इस पिन को हम इस पर ऐसे वेल्ड कर लेंगे तो अब भी कर देते हैं चलो यह लो हमने वेल्ड कर लिया है इस तरह से हमारा वेल्ड हो गया है और अब हम इसको इसमें पहले संटर पंज को बिठा लेते हैं अंदर और उसको नुकिला भी कर लेते हैं इस तरह से अब और यह पिछे हमने इसको बेठा दिया यह जो हमारा जो हमर का काम करेंग और यह पिछे से नॉब इसप्रिंग डालों के नॉब को हमने कस दिया है इस तरह से हमारा सेल्फ हम रिंग स्वचोट सेंटर पंच इस तरह से हमारा स्वचोट सेंटर पंच बन गया है खुद की चोट से इस पर पंच लगेगा तो चलिए हम पंच लगा के मार्क में हैं इसको मार्किंग करके देखते हैं पंच लगता है या नहीं सेंटर लगता है या नहीं तो चलिए देखते हैं यह एक पत्ती है डाई सूत की पत्ती है इस पर हम सेंटर लगा के देखते हैं यह देखिए यह सेंटर में लगा है बिल्कुल देखिए इस तरह से हम इस पर सेंटर में और लगा कर देखते हैं चार पांच शे और लगा कर देखते हैं यह देखिए लग रहे हैं यह काम कर रहा है यह देखिए मैं सारे लगा के मैं आपको बताता हूं चार पांजाओ लगा देता हूं मैं इस तरह से हम इस पर यह पंच मार देता है अब मैं आपको दिखाता हूं खोल के यह देखिए यह बागादा काम कर रहा है और यह सब सेंटर पंच हमने जहां जहां मारकीं किया था वहां पर हमने सेंटर पंच लगा लिया है तो इस तरह से यह सेल्फ हैमरिंग सेंटर पंच काम करता है दोस्तों आपको मेरा यह वीडियो कैसा लगा प्लीज कमेंट करके जरूर बताए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन जुरूर क्लिक कर दें ताकि मेरा हर नया वीडियो पहुंच सके सबसे पहले आपके पास और वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद थैंक यू वेरी मच